नमस्कार दोस्तों, आप सभी का study quiz with Nirmala YouTube channel पर स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए ICT यानी कि सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आई हूँ, जो कि REET के साथ साथ फर्स्ट ग्रेड, एलडीसी वगैरह सभी में उपयोगी हैं। ये REET SST में इसी बार ऐड किया गया है, इसलिए टॉपिक पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कई बार ऐसा होता है कि जो नया टॉपिक ऐड करते हैं उसी में से क्वेश्चन दे देते हैं, तो इसलिए इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ें। यहाँ पर टोटल मैं ट्वेंटी प्रश्न लाई हूँ, इन्हें करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपके कितने सही हो रहे हैं। चलो देखो, पहला प्रश्न है, ये भाग दो है, इससे पहले मैं भाग वन अपलोड कर चुकी हूँ, तो उसे भी ज़रूर देखें। प्रश्न है, नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर की स्थापना कब हुई? नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पिचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर या फिर उन्नीस सौ अठहत्तर। तो इसका आंसर होगा नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर की स्थापना 1976 में की गई थी। आंसर है ब। अगला प्रश्न है, सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन किया किसने किया? यानी कि सोशल नेटवर्क शब्द किसके द्वारा दिया गया, उसका प्रचलन किसने किया? J A Berners, Tim Berners Lee, Jack Dorsey या इनमें से कोई नहीं। ऐसा तो होगा नहीं कि इनमें से कोई नहीं, कि कुछ ना कुछ तो आंसर होगा। तो इसका आंसर है कि सोशल नेटवर्क शब्द का प्रचलन जे ए बर्निस के द्वारा किया गया है। कब किया गया? 1950 में। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? अ, जे ए बर्निस। अगला प्रश्न है, रेडिफमेल डॉट कॉम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ बानवे या उन्नीस सौ अंठानवे। रेडिफमेल डॉट कॉम की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा 1995। आंसर है अ। अगर प्रश्न आता है किसके द्वारा की गई, तो आंसर हो जाएगा अजित बालकृष्ण। अजित बालकृष्ण के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे में रेडिफ मेल डॉट कॉम की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, फेसबुक की स्थापना कब हुई? 2003, 2004, 2005, 2006। तो फेसबुक की स्थापना होती है 2004 में। कब होती है? 2004 में। किसके द्वारा? मार्क जुकरबर्ग के द्वारा इसकी स्थापना की गई। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में। फिर से सुनिए, फेसबुक की स्थापना कब हुई? तो आंसर हो जाएगा ब, 2004 में हुई। किसके द्वारा की गई? मार्क जुकरबर्ग के द्वारा। अगर इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है तो आंसर हो जाएगा कैलिफोर्निया। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी सोशल नेटवर्किंग साइट्स नहीं है? यानी सोशल नेटवर्क वाली साइट कौन सी नहीं है? Facebook, Twitter, Instagram, Infosys.
तो आंसर क्या होगा? फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम सभी सोशल नेटवर्किंग है। बाकी इन्फोसिस सोशल नेटवर्किंग साइट नहीं है, ये एक कंपनी है। कौन सी कंपनी है? सॉफ्टवेयर कंपनी है। तो आंसर क्या हो जाएगा? द इन्फोसिस। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर छः, भारत का सबसे बड़ा प्रौद्योगिकी मेला अंत प्रज्ञान का आयोजन कहाँ हुआ? तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटक में या फिर केरल में? तो आंसर क्या होगा इसका? भारत का सबसे बड़ा प्रौद्योगिकी मेला अंत प्रज्ञान का आयोजन तेलंगाना में हुआ। आंसर है अ। अंत प्रज्ञान प्रौद्योगिकी मेला एक ग्रामीण मेला है। अगर प्रश्न पूछा जाए कि अंत प्रज्ञान मेला कौन सा है, तो एक ग्रामीण प्रौद्योगिकी मेला है जो कि तेलंगाना में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, किसने रेलबॉट नामक एक रोबोट विकसित किया है? किसने रेलबॉट नामक रोबोट विकसित किया है? दक्षिण मध्य रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे, उत्तर मध्य रेलवे या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर क्या होगा? दक्षिण मध्य रेलवे के द्वारा रेलबॉट नामक रोबोट विकसित किया गया है। तो आंसर है अ, दक्षिण मध्य रेलवे। ये किस काम आएगा, यानी किस लिए इसका विकसित या विकास किया गया है, किसका? रेलबॉट का। तो ये अस्पताल प्रबंधन कार्यों में सहायता करेगा, इसलिए इसका विकास किया गया। तो आंसर हो जाएगा इसका अ, दक्षिण मध्य रेलवे। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर आठ, किसने एला नामक एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिपाही को बल में भर्ती किया है? न्यूजीलैंड ने, अमेरिका ने, इसराइल ने या स्वीडन ने? एला नामक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिपाही को अपने बल में भर्ती किया है न्यूजीलैंड ने। तो आंसर हो जाएगा इसका अ, न्यूजीलैंड के द्वारा किया गया। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर नौ, किसने दुनिया में सबसे पहले भारतीय ब्रेन एटलस को विकसित किया है? भारतीय ब्रेन एटलस को विकसित करने वाले कौन है या किसने किया है? IIT Guwahati, IIT Hyderabad, IIT Delhi, IIT Indore. तो इसका आंसर होगा आईआईटी हैदराबाद के द्वारा भारतीय ब्रेन एटलस विकसित किया गया है। आंसर है ब। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दस, किसने स्वदेशी रूप से निर्मित एक माइक्रो प्रोसेसर विकसित किया है जिसका नाम मॉस्की है? आंसर होगा IIT Madras, IIT Hyderabad, IIT Guwahati या फिर आईआईटी इंदौर। तो इसका आंसर हो जाएगा अ, आईआईटी मद्रास, जिसने माइक्रो प्रोसेसर विकसित किया है। अगला प्रश्न है, नासा द्वारा नासा द्वारा चंद्रमा पर पहला सेलुलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस नेटवर्क का चयन किया गया है? नासा के द्वारा चंद्रमा पर पहला सेलुलर नेटवर्क स्थापित करने के लिए किस नेटवर्क का चयन किया गया? नोकिया का, सैमसंग का, एप्पल का या रेडमी का? तो आंसर हो जाएगा इसका नोकिया का चयन उन्होंने किया है। तो आंसर है अ।
अगला प्रश्न है, किस ई कॉमर्स कंपनी ने भारत में दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस खोला? फ्लिपकार्ट ने, अमेज़ोन ने, स्नैपडील ने या फिर एजियो ने? तो इसका आंसर हो जाएगा अमेज़न। इसको अमेज़न भी कहते हैं, अमेज़ोन भी कहते हैं। तो अमेज़ोन के द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस भारत में खोला गया। आंसर है ब। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर तेरह, ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बन कौन बना? ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर कौन बना? पटना, मुंबई, चेन्नई या जबलपुर? तो इसका आंसर हो जाएगा मुंबई। आंसर है ब। अगला प्रश्न है, दुनिया के सबसे कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन बन गया है? कम उम्र के कंप्यूटर प्रोग्रामर कौन बन गया? प्रोग्राम अरहम ओम तलसानिया, हरप्रीत सिंह, आलिया जफर या ओम श्रीवास्तव? तो इसका आंसर होगा अरहम ओम तलसानिया। अ इसका आंसर है अरहम ओम तलसानिया कंप्यूटर प्रोग्रामर बन गए हैं, जिनकी उम्र मात्र छः वर्ष है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो आंसर होगा गुजरात। यानी गुजरात के छः वर्षीय अरहम ओम तलसानिया कंप्यूटर प्रोग्रामर बन गए हैं, जो कि कम उम्र के हैं। तो आंसर क्या है इसका? अ। अगला प्रश्न है, 2020 में जारी सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की टॉप 500 सूची में भारत का एआई सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि कौन से स्थान पर रहा है? कब का पूछा गया? 2020 का। तिरसठवें नंबर पे, चौंसठवें, पैंसठवें या छियासठवें? तो इसका आंसर हो जाएगा तिरसठवें स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 16 देखिए, किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म द्वारा केचअप नामक कॉलिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया है? किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म द्वारा केचअप नामक कॉलिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? फेसबुक के द्वारा, ट्विटर के द्वारा, इंस्टाग्राम के द्वारा या व्हाट्सएप के द्वारा? तो इसका आंसर हो जाएगा फेसबुक के द्वारा। आंसर है अ, फेसबुक। अगला प्रश्न है, देश का पहला ऑनलाइन कचरा विनिमय कार्यक्रम किस राज्य द्वारा शुरू किया गया? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश या तेलंगाना? किसके द्वारा पहला ऑनलाइन कचरा विनिमय कार्यक्रम शुरू किया गया? तो आंसर होगा इसका आंध्र प्रदेश, यानी कि ब इसका आंसर है आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला अनुसंधान आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विश्वविद्यालय किस देश में बनेगा? विश्व का पूछा है, विश्व का पहला अनुसंधान आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विश्वविद्यालय किस देश में बनेगा? जापान में, संयुक्त अरब अमीरात में, चीन में या अमेरिका में? तो इसका आंसर होगा ब, संयुक्त अरब अमीरात में विश्व का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विश्वविद्यालय बनेगा। अगला प्रश्न है, ट्विटर के बोर्ड चेयरमैन हैं, यानी कि सीईओ पूछे गए हैं ट्विटर के कौन है? Mark Pesek, Jenny Codell, Patrick Pichette, Louis Percival. तो इसका आंसर हो जाएगा सब पैट्रिक पिचेट ट्विटर के बोर्ड चेयरमैन हैं।
आज का अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, कौन गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट देने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तमिलनाडु, केरल, मणिपुर या झारखंड? तो आंसर होगा इसका केरल। केरल राज्य के द्वारा गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को फ्री इंटरनेट सेवा दी जा रही है। तो आंसर है इसका ब, केरल। तो ये टोटल 20 प्रश्न थे, आप इन्हें सॉल्व करिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें आपके कितने सही हो रहे हैं, प्रश्नों का लेवल कैसा है, और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को अगर आपने एंड तक देखा है तो इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।